Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बास्केट टाइप, जिसे कि Bucket type strainer भी कहा जाता है, यानी कि Basket type strainer या फिर आप कह सकते हैं उसे bucket strainer. तो इन दोनों के बारे में, एक्चुअली में ये दोनों एक ही चीज़ है, इनको दोनों नाम से जाना जाता है। इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने वाई टाइप strainer के बारे में वीडियो की है, आप वो भी देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे दूंगा और एंड स्क्रीन पर भी उसका लिंक दे दूंगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आखिर strainer kya hota hai. देखिए, strainer एक ऐसा डिवाइस है जिसका इस्तेमाल किया जाता है पंप लाइंस में और मोस्टली इसे पंप के सक्शन साइड में इंस्टॉल किया जाता है, यानी कि पंप जहां से सक्शन ले रहा है वहीं पर इसे फिट किया जाता है। इसका काम होता है फ्लूइड में जितने भी सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं, सॉलिड पार्टिकल्स हैं, यानी कि डस्ट पार्टिकल्स और कंटेमिनेंट्स जो है फ्लूइड में, उसको वहाँ पर फिल्टर कर देना, रोक के रख देना और आगे पंप लाइन में, पाइपलाइन में फ्लो नहीं होने देना। यानी कि आपके पंप को जितने भी वॉल्व्स हैं, जितने भी फ्लो इक्विपमेंट्स हैं, उन सबको सेव करना इस डस्ट पार्टिकल से और चोकिंग और जैमिंग के प्रॉब्लम को भी शॉर्ट आउट कर देना पाइपलाइंस में। ये मेन काम होता है strainer का। वैसे तो strainer अलग अलग टाइप्स के होते हैं, जैसे कि इससे पहले हमने वीडियो में डिस्कस किया था वाई टाइप strainer का। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं बकेट या फिर Basket type strainer का। जैसे कि इसका शेप है, आप देख सकते हैं बकेट और बास्केट की तरह है, इसीलिए इसे बकेट या फिर Basket strainer कहा जाता है। देखिए, ये एक केसिंग है जहाँ पर यहाँ पे इनलेट और आउटलेट दो पोर्ट्स हैं। यहाँ से फ्लूइड जो है वो एंटर करता है इसके अंदर और देखिए बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मैश लगी हुई है। ये स्टेनलेस स्टील की मैश लगी होती है यहाँ पर, जिसमें बहुत ही छोटे छोटे होल होते हैं, बहुत ही छोटे छोटे, जिससे कि जो आपका फ्लूइड है वो तो फ्लो कर लेता है, लेकिन फ्लूइड में जितने भी कंटेमिनेंट्स, जितने भी suspended dust particles, solid particles होते हैं, वो सब यहाँ पर रुक जाते हैं, यानी strainer में कलेक्ट हो जाते हैं। और फिर क्लीन वाटर जो है, वाटर या फिर क्लीन फ्लूइड जिसे आप पंप कर रहे हैं, वो आउटलेट से बाहर निकलता है। और समय समय पर इसे फिर क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी भी एक कैपेसिटी है। उसके बाद अगर आप ज़्यादा समय तक इसे यूज़ करेंगे तो आपके फ्लूइड फ्लो में रिस्ट्रिक्शंस आएंगे।
Bucket type strainer के और मैश के तीन अरेंजमेंट्स होते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं। पहला वाला इमेज है जिसमें इनलेट और आउटलेट जो है वो दोनों सेम लाइन पे है। दूसरा इमेज जो है वहाँ देखिए, यहाँ पर इनलेट जो है वो ऊपर में है लेकिन आउटलेट नीचे में है। साथ में मैश जो है उसका भी कॉम्बिनेशन जो है वो थोड़ा सा इससे छोटा है पहले वाले की अपेक्षा। तीसरा वाला कॉम्बिनेशन है उसमें आप देखिए इनलेट और आउटलेट दोनों एक ही साइड में है, है ना, दोनों एक ही साइड में है और बीच में यहाँ पर मैश है। और देखिए यहाँ पर ऊपर में जो कवर रहता है उस कवर को खोल करके इसे साफ कर लिया जाता है। क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है आपके strainer को। तो ऐसे काम करता है आपका strainer. Strainer के Bucket type strainer के दो मेन फीचर्स होते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला होता है हाई फिल्ट्रेशन रेशियो। इसमें जो फिल्ट्रेशन रेशियो है वो बहुत ज़्यादा हाई मिलता है। दूसरा है streamline design for low pressure drop. इसका डिज़ाइन स्ट्रीमलाइन होता है और प्रेशर ड्रॉप जो है वो भी बहुत कम होता है। अगर हम इसको कंपेयर करते हैं वाई टाइप strainer से, जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा प्रेशर ड्रॉप होता है। तो ये दो इसके मेन फीचर्स हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी बकेट और Basket type strainer के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।